Hi friends, welcome back to my channel sizzling plate with Fakhri. तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही मज़ेदार सा और आसान सा सैंडविच जो हम घर में आसानी के साथ बनाकर खा सकते हैं। ये देखिए बाहर से कितना क्रिस्पी है और अंदर से भी फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा टेस्टी है। और ये veg sandwich मैंने बनाया है, green sprout sandwich, जो बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। ये देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल बाहर के जैसा हमारा ये क्रीमी और चीज़ी सैंडविच बन के रेडी हो चुका है। बहुत ही बढ़िया सा मैंने बनाया है, बहुत ही आसानी इसके साथ में, ज़्यादा चीज़ें भी नहीं लगती हैं, घर के सामान से बन जाता है। और आपको जब भी भूख लगे तो आप फटाफट ये मज़ेदार सा सैंडविच बना के खा सकते हैं, बहुत यम्मी वाला। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता देती हूँ इसको हमें बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए और उसको बनाना कैसे है। तो यहाँ पे देखिए मैंने वेजिटेबल्स लिए हैं, खीरा लिया है मैंने तीन, दो शिमला मिर्च ली हैं, दो टमाटर लिए हैं और दो प्याज लिए हैं। ये सारी चीज़ों को हमें बारीक बारीक छोटा छोटा सा कट कर लेना है एक बाउल में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से धो के कटिंग कर ली है, एकदम छोटे छोटे सा काट लिया है। अब हम इसमें मिला देंगे स्प्राउट, ये हरा मूंग जो होता है ना, ये इसको मैंने पानी में भिगा के रखा था रात भर और एक कपड़े में बांध के, जिसकी वजह से ये इसमें स्प्राउट निकल आए हैं। तो अब इसमें डालेंगे, एक कटोरी स्प्राउट डाला है मैंने। अब इसमें डाल रही हूँ मैं tomato ketchup, hot and sweet वाली जो चिल्ली आती है ना, वो वाला है टमाटो केचप। इसमें मायोनीज भी डालेंगे क्योंकि जो हमारे वेजिटेबल्स हैं ज़्यादा हैं तो इसमें टमाटो केचप और मायो भी थोड़ा ज़्यादा पड़ेगा। ग्रीन चिली पेस्ट भी डाला है थोड़ा स्पाइसी के लिए। नमक और काली मिर्ची का जो हम बना के रखते हैं ना, नमक और काली मिर्ची का पिसा हुआ, थोड़ा वो डालेंगे इसमें। और यहाँ पे लिए मैंने पिज़्ज़ा का जो हर्ब्स रहता है वो मैंने लिया है एक चम्मच। ये सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है, मिक्स कर लेना है। ये देखिए जो हमारे सारे जो वेजिटेबल्स हैं ना अच्छे से मिक्स हो जाएं, सारी हमारी सॉसेज जो हैं वो अच्छे से वेज में मिक्स हो जाए, वेजिटेबल्स में। तो ये देखिए रेडी हो चुका है, ये बढ़िया सा हमारा सैलेड बन चुका है। अब हम इसको साइड में रख देंगे और हमें एक ब्रेड ले लेना है। इस पर हम लगाएंगे पहले बटर मस्का, पूरे ब्रेड पे अच्छे से मस्का लगा लेना है, क्योंकि जब हम इस पर ये सैलेड डालेंगे तो ये नरम नहीं होगा क्योंकि नीचे मस्का लगा हुआ है। इस पर मैंने ये चीज़ डाला है, चीज़ स्लाइस ली है, दोनों को इसको आधा करके दो पीस करके इस पर रख देना है। और ये ब्रेड पे भी हमें मस्का लगाना है, चारों तरफ अच्छे से मैं इससे मस्का लगा लूँगी। ये देखिए इस तरीके से इसको हम ऐसे रख देंगे और इसके ऊपर की साइड भी हम मस्का लगा लेंगे क्योंकि जब हम तवे पे डालेंगे तो ये जले नहीं, अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। ये रेडी हो चुका है। और यहाँ पे फ्रेंड्स हमारा तवा भी गर्म हो चुका है, तो ये जिसमें मैंने मस्का लगाया था वो साइड को हम नीचे रखेंगे। तो ये देखिए, और ये ऊपर की साइड पे भी फिर से मस्का लगा लेना है ताकि ये जो हमारा सैंडविच है अच्छे से क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन कलर का बनेगा ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी। इसको अब हम पलटी कर लेंगे। एक से दो मिनट हो चुके हैं, आराम से थोड़ा ये देखिए कितना अच्छा ऐसा कलर आया है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा दिख रहा है ना, खाने में भी उतना ही मज़ा आने वाला है, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो इसको थोड़ा सा दबा देंगे, उसको थोड़ा हिला डुला देंगे ऐसे, कि ये चारों साइड में सिक जाए, क्योंकि बड़ा वाला ब्रेड है इसलिए। तो फ्रेंड्स देखिए बढ़िया सा ये रेडी हो चुका है। क्या कलर दिख रहा है इसका, मज़ेदार सा। हमने इसको प्लेट में निकाल लिया है, दोनों साइड से अच्छा क्रिस्पी क्रंची बना है। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। बहुत ही बढ़िया सा हमारा सैंडविच बन के रेडी हो चुका है, ग्रीन स्प्राउट सैंडविच, हेल्दी भी एंड यम्मी भी। ये देखिए फटाफट वाला फ्रेंड्स, फ्रेंड्स दो पाँच मिनट में हमारा है ना मज़ेदार सा सैंडविच बन के तैयार हो चुका है, बहुत ही यम्मी और टेस्टी वाला। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सा। तो आप लोग भी अपने घर में फ्रेंड्स ज़रूर बनाइए, ज़रूर ट्राई कीजिए, इस सैंडविच को बनाइए, खाइए, इंजॉय करिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, मेरे वीडियोस को लाइक करिएगा। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।